Hi everyone, Chhaya's kitchen and blogs में आप सभी का स्वागत है। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा। इससे हमारी सारी नोटिफिकेशन आप सभी को सबसे पहले मिलेगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बनाना इसे।
तो आज मैं आप सभी को एकदम बाज़ार जैसे gulab jamun बनाना सिखाऊँगी without खोया, बहुत ही स्पंजी एंड डिलीशियस। मैं यहाँ पर इंस्टेंट gulab जामुन बनाने जा रही हूँ। उसके लिए मैंने gulab जामुन के पाउडर लिए, जो मैं यहाँ पे 200 ग्राम पाउडर ऐड करूँगी। एक प्लेट में हमें इसे निकाल लेना है और थोड़े से गुनगुने पानी से हमें इसे थोड़े थोड़े करके इसे गूँथना है। याद रहे, सारे पानी एक साथ ना मिलाए इसमें थोड़े थोड़े करके हमें इसे गूँथना है। हमें इसका एक सॉफ्ट डो बनाना है, लाइक इस तरह आप देख सकते हैं। अब हम चलते हैं इसके छोटे छोटे साइज़ के बॉल बनाने। तो मैंने यहाँ पे एक प्लेट लिया है और इसे एक ट्रे पे रख के इसे अच्छे से छोटे छोटे साइज़ के बॉल बनाने हैं हमें इसे। सारे एक ही साइज़ के बॉल बनाएं। स्टार्टिंग में हमें थोड़ा सा प्रेस करते हुए इसे रोल करना है और इसमें ज़रा सा भी क्रैक ना आना चाहिए, क्योंकि अगर क्रैक आएगा तो हमारे gulab जामुन अच्छे से नहीं बनेंगे, फट जाएंगे ऑयल पे। इसी तरह से हम एक एक करके सारे gulab जामुन बना लेंगे। आप देख सकते हैं लगभग सभी बन चुके हैं। अब हम चलते हैं इसकी चाशनी बनाने। तो मैंने यहाँ पे एक पतीला रखा है इसे गर्म होने के लिए। मैं इसमें 125 ml sugar add करूँगी और मैं यहाँ पे ऐड करूँगी 250 ml water. मैं यहाँ पे उतना ही बना रही हूँ शुगर सिरप जितना कि यूज़ हो सके, वेस्ट ना हो। इसे अच्छी तरीके से मिलाते हुए चलाएं। और अब मैं यहाँ पे दो इलायची ऐड करूँगी। इलायची का टेस्ट जो है शुगर सिरप में बहुत ही अच्छा आता है, इसके लिए इलायची डालना ज़रूरी है। आप चाहे तो स्किप कर सकते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे उबाल आ गया है। इसे हमें छः से सात मिनट के लिए मीडियम हाई फ्लेम पे पकाना है। और अब यहाँ पे छः से सात मिनट हो चुके हैं, तो हमारा शुगर सिरप जो है रेडी हो चुका है। अब हम चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस में। यहाँ पे मैंने कढ़ाई में तेल को गर्म होने के लिए रखा है। जैसे ही तेल गर्म हो उसका फ्लेम हमें मीडियम रखना है। Then हम यहाँ पे वन बाय वन करके gulab जामुन ऐड करेंगे।
याद रहे, पहले हमें तेल को गर्म करना है हाई फ्लेम पे, देन हमें मीडियम एंड लो फ्लेम पे इसे पूरा प्रोसेस इसका करना है, नहीं तो जो हमारे gulab jamun है वो जल जाएंगे और अच्छे से अंदर से पकेंगे नहीं, स्पंजी नहीं बनेंगे।
और इसे हमें बीच-बीच में चलाते हुए पकाना है जब तक कि इसका कलर ब्राउन ना हो जाए। और आप देख सकते हैं यहाँ पे इसका कलर ब्राउन हो गया है, तो थोड़ा सा और हम इसे ब्राउन करेंगे अच्छे से मिक्स करते हुए। देन अब हम इसे छान के इसे शुगर सिरप में डिप करेंगे। शुगर सिरप में डिप करने के बाद इसे हम ढक देंगे। और अब जो बचे हुए gulab jamun है इसे हम दोबारा से फ्राई कर लेंगे। इन सभी को अच्छे से मिलाते हुए हमें पकाना है। गैस का फ्लेम लो मीडियम पे रखना है, हाई नहीं करना है। हमें इसे चलाते हुए पकाना है, अदरवाइज़ कहीं ये जल जाएंगे और कहीं कच्चे रहेंगे तो वो खाने में भी टेस्ट नहीं आएगा। हमें इसे तब तक फ्राई करना है जब तक कि इसका कलर डार्क ब्राउन में चेंज ना हो जाए। जब ये डार्क ब्राउन हो जाएगा तभी हम इसे छान के शुगर सिरप में डिप कर देंगे। और अब हम जो शुगर सिरप में डिप किए हुए gulab jamun है उसे थोड़ा सा चला देंगे ताकि जो शुगर सिरप है अच्छी तरीके से एब्जॉर्ब हो जाए gulab jamun में। और इसे हमें चलाते हुए पाँच से छः मिनट के लिए पकाना है ताकि ये कच्चे ना रहें अंदर से। लगभग ये भी पक चुके हैं, आप देख सकते हैं इसका कलर कितना अच्छा आया है, ज़रा सा भी क्रैक नहीं है gulab jamun में। और अब हम इसे शुगर सिरप में डिप कर देंगे और 20 मिनट के लिए इसे रेस्ट करने देंगे। 20 मिनट हो चुके हैं, यहाँ पे आप देख सकते हैं अभी gulab jamun जो है अच्छे से रेडी हो चुका है। शुगर सिरप अच्छे से एब्जॉर्ब हो चुका है gulab jamun में, आप देख सकते हैं। इसे मैं कट करके दिखाती हूँ आपको कितना स्पंजी एंड फ्लफ़ी बना है ये, खाने में भी बहुत डिलीशियस है। और हाँ, घर पर इसे एक बार ज़रूर से ट्राई करें और हमारी पूरी वीडियो देखने के लिए आप सभी का तहे दिल से धन्यवाद। और ऐसे ही सिंपल सी वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।